तुम आ गई? और ये कौन है? जी, नमस्कार नमस्कार ये कौन है? ये हमारे नए अधियापक है आज है स्कुल में आये हैं अरे आप खड़े क्यों है? बैठिये बैठिये? जी, धन्यवाद अरे तुम खड़े-खड़े मोह क्या देख रही हो? जाओ महमानों के लिए कुछ चाय कॉफी का बंदोबस्त करो अरे अरे रहने दीजिए तकलीव उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है अरे इसमें तकलीव की क्या बात है? हम अभी लाते हैं दरअसल हम ना अपने लिए घर किराय पे देख रहे थे अच्छा तो हमने सोचा की हमारा घर तो खाली है तो आप यहां आजाईए हाँ हाँ बिल्कुल क्यों नहीं? वैसे तो खाली ही पड़ा रहता है कमरा अच्छा तो किराय कितना लेंगे आप? चाहि अरे मास्टर जी कैसे बाते कर रहा हैं? धन्यवाद खिराय हम आपसे लेंगे ऐसा हो सकता है देखिए अगर आप किराय नहीं लेंगे तो हम आपके घर में हर्गिस नहीं रहेंगे किराय तो आपको लेना पड़ेगा वर्ण हम कोई और घर देख लेंगे भाईया मास्टर जी आपसे हम किराय तो लेने से रहे काम कीजिए हमारी कॉमल को ट्यूशन पढ़ा दीजिए समझ लिजे आपने किराया दे दिया क्यों कॉमल जी भईया यह ठीक रहेगा कि आया मास्टर जी यह रहा आपका कमरा लगता है कमरा काफी टाम से बंद पड़ा है सही पकड़े वो क्या है इस गर में हम बस तीन लोग ही रहते हैं भाईया का एक कमरा है एक हमारा कमरा बाकी सब खाली पड़े रहते हैं उसकी जरूरत नहीं पट्टी कभी पर आप चिंता मत किजिए अभी इसे हम साफ कर देते हैं रुक्या आप अरे लाईया हम भी मदद करते हैं अरे नहीं हम कर लेंगे रहने दीजे आप अरे लाईया हम भी मोदद करते हैं अरे नहीं हम कर लेंगे रहने दिजे आप अरे अरे आज़ी लाईये न talked अँरल ये लाण दो खमाओ तवर इथा अना भादी बुला रही है हमें हम चाहते हैं च़मिच में कर रहे है कोमल कहीं दिखाईनी ते रही है हाँ वो आती ही होगी मैंने उसे पर्डूस में बेचा है कुछ काम सी आए तो उसे मेरे पास बेच देना वो क्या है ना की कोचिंग का टाइम हो गया है हाँ भेचती हूँ मुझे कैसे खूर रहा था मुझे तो इसके चाल चलन कुछ ठीक नहीं लगते कि अमल की भावी कितनी खूब सुरत है ऐसा लगता है जैसे कोई परी सामने खड़ी हो एक बार मिल जा भी मसर जी हम आ गए तो आज क्या पढ़ाना है तुमें अरे आप भूल गे हमने आपको बताया था ना आज हमें अमें बारे में पढ़ना है ओ मानाव शरीर के बारे में पढ़ना है बैठो ठीक है लगता है आज इस कली को भी फूल बनाना पड़ेगा पूरा आज आपने बोला था कि आज हमें आप